नमस्कार दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया था कि एक रिसर्च एनालिस्ट करता क्या है। बहुत से लोगों के माइंड में ये डाउट होगा कि एक रिसर्च एनालिस्ट एक्चुअल में करता क्या है। तो आज मैं आपको इस बारे में बताने वाला हूँ। देखिए, रिसर्च एनालिस्ट का जो मेन काम होता है वो होता है रिसर्च, वो होता है रिसर्च रिपोर्ट बनाना। अभी जो रिसर्च रिपोर्ट है, जो रिसर्च रिपोर्ट है वो एक्चुअल में होती क्या है? तो एक रिसर्च रिपोर्ट में एक कंपनी के बारे में पूरा एनालिसिस किया जाता है कि जो कंपनी है वो कैसी है, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है और कंपनी क्या फ्यूचर में ग्रोथ कर सकती है या फिर नहीं, उसका बिजनेस मॉडल किस तरीके का है और क्या आपके क्लाइंट को उसके जो शेयर हैं वो बाय करने चाहिए फिर नहीं बाय करने चाहिए। तो इन सभी चीज़ों से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनके आंसर्स आपको उसमें दिए होते हैं। यानी कंपनी की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो कैसा परफॉर्म कर रही है और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो उनको हेल्प करेंगे, यानी कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिस कंपनी को हेल्प करेंगे आगे चलने में, या और कंपनी के पास कौन से कॉम्पिटिटिव एडवांटेज हैं और कौन-कौन से नहीं है, या फिर कौन-कौन से थ्रेट्स हैं। तो एक रिसर्च रिपोर्ट पूरी बनाई जाती है। अभी जो रिसर्च रिपोर्ट बनाई जाती है वो एक पब्लिक लिमिटेड, यानी कि ऐसी कंपनी जो कि stock market पे लिस्ट है। तो जो रिसर्च एनालिस्ट होते हैं वो अलग-अलग टाइप के भी होते हैं। कुछ रिसर्च एनालिस्ट ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ पब्लिक लिस्टेड, पब्लिक लिस्टेड जो कंपनीज होती हैं उनकी बनाते हैं रिसर्च रिपोर्ट। लेकिन कुछ रिसर्च एनालिस्ट ऐसे होते हैं जो कि स्टार्टअप, जो कि स्टार्टअप की पूरी एक रिसर्च रिपोर्ट बनाते हैं, या फिर प्राइवेट लिमिटेड कोई कंपनी है तो उसकी भी रिसर्च रिपोर्ट बनाते हैं। अब आमतौर पे आपको जो पब्लिक लिस्टेड कंपनी है उनकी जो रिसर्च रिपोर्ट है आपको मिल जाएगी कहीं से भी, लेकिन जो स्टार्टअप है या फिर जो private limited, private limited company है इनकी रिसर्च रिपोर्ट मिलना थोड़ी सी मुश्किल है। और जो स्टार्टअप है वो भी मार्केट में थोड़ा सा बूमिंग है, मतलब ये भी कुछ नया, एक नया कॉन्सेप्ट है। और जो, जो, और जो नए नए जो वीसीज हैं उनको स्टार्टअप एनालिसिस्ट करने वाले जो रिसर्च एनालिस्ट हैं उनकी ज़रूरत है। तो अगर आप इस तोड़, अगर आप इस तरफ थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करते हैं तो आपके, आपके जो चांसेस है वो कुछ, वो आपके ज़्यादा ही बढ़ जाते हैं इस मार्केट में। तो अगर आप एक रिसर्च एनालिस्ट बनना चाहते हैं तो आपके पास ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि एक रिसर्च एनालिस्ट क्या करता है। वो कंपनी का पूरा एनालिसिस करता है कि कंपनी का बिजनेस मॉडल कैसा है, कंपनी ग्रोथ कर रही है फिर नहीं कर रही है, और क्यों नहीं कर रही है, और क्या फ्यूचर में इसका जो शेयर प्राइस है वो बढ़ेगा फिर नहीं बढ़ेगा। तो ये सारी चीज़ें एक रिसर्च रिपोर्ट में होती हैं जो कि बनाई जाती है रिसर्च एनालिस्ट के द्वारा। और जो रिसर्च एनालिस्ट होता है वो भी अलग-अलग टाइप के होते हैं।